नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है पर्मोट ठाकूर और आप देख रहे हैं स्मार्ट प्रोड़क्ट कैफे यूटूब चैनल दोस्तों सर्द्यों का मौसम शुरू हो चुका है और सर्द्यों के मौसम में सर्दी से बचने के लिए रूम हीटर काफी काम आते हैं और आपके घर में यादी छोटे बच्चे या बुजुर्ग हैं तो रूम हीटर आपके लिए और भी जरूर हो जाते हैं ऐसे में दिया आप एक room heater लेना चाहते हैं और confused हैं कि room heater कितने type के होते हैं, उनके क्या-क्या फायदे और नुकसान हैं, किस type की requirement के लिए कौन से type को room heater best होता है और कौन से brand का कौन सा model आपके लिए best होगा, तो आज इस वीडियो में आपको इन सभी सावलों के जवाब मिल जा तो प्लीज ही चनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, ऐसी ही इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए, तो शुरू करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले बात करते हैं types of room heater की, room heater की types की बात करें, तो market में आपको मेली 3 type के room heater मिल जाते हैं सबसे पहले बात करते हैं infrared room heater की, infrared room heater में heating rod और element का यूज के जाता है, जो अपने आसपास की air को गरम कर देते हैं और धीरे धीरे आपका room गरम हो जाता है, ये काफी size में compact होते हैं, silent होते हैं और काफी affordable price पे आ जाते हैं starting from 800 rupees, इनके अंदर आपको 800 watt से लिएके 1200 watt तक ही power मिल जाती है, इनके अंदर आपको single heating element और multi heating element मिल जाते हैं, जो sufficient होते हैं एक छोटे size room के लिए या फिर 1 to 2% के लिए वहीं room heater के कौनस की बात करें, तो ये room heater oxygen को बन करते हैं, जिसकी वज़य से suffocation और dry air का issue हो जाता है, जो छोटे बच्चे और बुजुरकों के लिए सही नहीं होता ये room heater room को गरम करने में थोड़ा time लेते हैं, तो दोस्ते आप 1 to 2% के लिए कम budget में एक best room heater लेना चाहते हैं, तो infrared room heater आपके लिए एक अच्छा option बन जाता है, infrared room heater में ये दो option आपके लिए best हैं इसमें से नमबर 2 पे आता है, बजाज fleshy radiant room heater, इसका price है 940 के असपास, दोस्ते एक बात का ध्यान रखेगा कि इन सभी room heater के price change होते रहते हैं, तो exact price के लिए आप लिंक पर जाकर जूरू चेक कीजिएगा, हो सकता है कोई sale ये offer चल रहा हो, और ये room heater आपको कम price में मिल जा certification जैसे parts of feature मिल जाते हैं, तो दूस्तों कम budget में एक अच्छा option है, और best है एक छोटे size room के लिए, या फिर 1 to 2 person के लिए, आप इसको check कर सकते हैं, और number 1 पे है, hevels की तरफ से quartz room heater, इसका price है 1650 के असपास, इसमें आपको 800 watt की power मिल जाती है, और 2 year की warranty, इस room heater में आपको 2 heat setting मि stainless steel reflector, carry handle, front grill और tip over switch for safety जैसे main parts of feature मिल जाते हैं, तो दूस्तों हेvels की तरफ से ये quartz heater एक best option है, आप इसको ले सकते हैं, आप बात करते हैं fan room heater की, या जिनको आप ceramic room heater या फिर blow room heater भी कहते हैं, fan room heater में ceramic heating coil और fan का use के जाता है, ceramic heating coil heat produce करती है, और fan की help से air को in heating coil से पास कराय जा जाता है, जिससे air गरम हो जाती है और आपको hot air मिल जाती है, in room heaters में आपको 1000 से लेके 2000 वार्ट तक की power मिल जाती है, in room heaters के advantage की बात करें, तो ये भी affordable price पर आते हैं, ये room को काफी जल्दी गरम कर देते हैं, और best होते हैं medium size और large size room के लिए, इनको यूज करना काफी safe होता है, वहीं इनके cons की बात करें, तो ये क्योंकि इन में fan का use के जाता है, तो ये slightly noisy होते हैं compared to infrared और oil filled room heater, ये भी oxygen को burn करते हैं, but in lesser amount compared to infrared room heater, तो दोस्ते हैं आप अपनी family के लिए ऐसा room heater लेना चाहते हैं, जो आपके room को काफी जल्ती गरम कर दे, और उसका use करना भी काफी safe हो तो आप fan room heater को ले सकते हैं, fan room heater में ये तीन option best हैं, इस list में तीस नमर पर आता है बजाज की तरफ से, बजाज मेजस्टी RX11 room heater, इसका price है 2340 के आसपाथ, इसमें आपको power मिल जाती है 2000 watt की और warranty मिल जाती है 2 year की, ये room heater sufficient है medium size room के लिए, बजाज के इस room heater में आपको temperature adjustment, cool touch housing, triple safety assurance, two heat setting, 1000 watt, 2000 watt और built-in handle जैसे important feature मिल जाते हैं, दोस्तों इस room heater में आपको triple safety assurance मिल जाती है, यानि thermostat, auto thermal cutoff और thermal fuse जैसे safety feature मिल जाते हैं, जिसकी वज़े से safety काफी अच्छी वनी रहती है, ये room heater room को काफी जल्दी करम कर देता है, तो दोस्तों बजाज की तरफ से, ये fan room heater एक अच्छा option है, आप इसको check कर सकते हैं, इस list में दूशे number पर आता है, Orient Electric की तरफ से, Ereva fan room heater, इसका price है 1500 के आसपास, इसमा आपको 2000 watt की power मिल जाती है, और 1 year की replacement warranty, इस room heater में आपको copper motor, 5 level of protection, ABS body and metal mass, bidirectional placement, inbuilt handle, 2 heat mode, 1000 watt और 2000 watt, और temperature control जैसे main parts और feature मिल जाते हैं, by direction feature के विए से, आप इस room heater को vertical और horizontal direction में place कर सकते हैं, ये room heater आपके medium size room के लिए sufficient heating प्रवाइट कर देता है, साथी साथ ये safety point वी से भी काफी अच्छा है, तो दोस्तो, Orient Electric की तरफ से, ये काफी अच्छा option है, आप इसको check कर सकते हैं, fan room heater में, number 1 पर आता है, Hevels की तरफ से, Comforter room heater, model number आप screen पे देख सकते हैं, इसका price है 3600 के आसपास, इसमें आपको 2000 watt की power मिल जाती है, और warranty मिल जाती है, वनियर की, दोस्तो, Hevels के इस room heater में आपको premium design और अच्छी build quality देखने को मिल जाती है, इस room heater में आपको 2 heat setting, 1400 watt और 2000 watt, cool touch body, adjustable vent for better air delivery, temperature control knob, overheat protection, और internal code storage जैसे main parts और feature मिल जाते हैं, ये room heater, desired temperature से उपर जाने पर automatically switch off हो जाता है, जो safety point of view से काफी अच्छा है, साथी साथ इसमें आपको normal air का भी option मिल जाता है, तो दोस्तो, Hevels की तरफ से ये एक best and safe fan room heater है, आप इसको ले सकते हैं, आप बात करते हैं, oil fill room heater की, oil fill room heater में, oil का use के जाता है, surrounding airs को गरम करने के लिए, इसमें कई तरह की fins होती हैं, जैसा कि आप image में देख सकते हैं, जिनको series में connect के जाता है, इन fins के अंदर oil भरा होता है, जब आप heater को on करते हैं, तो ये oil गरम हो जाता है, और अपनी surrounding air को गरम कर देता है, और धीरे धीरे आपका room गरम हो जाता है, इ जिसकी वज़य से suffocation और dry air का issue नहीं होता, और यदि आपके घर में छोटे बच्चे या बुजूर्ग हैं, तो ये room heater आपके लिए best हैं, इन room heater में आपको कही तरह के safety features मिल जाते हैं, जिसकी वज़य से काफी safe हो जाते हैं, यूज करने के लिए, वहीं इनके काउंस की बात अच्ची हो और काफी safe हो, तो oil field room heater आपके लिए best choice बन जाते हैं, oil field room heater में ये दो option आपके लिए best हैं, इसमें number 2 पे आदा है Morphe Richards OFR 9 fins oil field room heater, इसका price है 9500 के आसपास, ये room heater आपको 9 fin, 11 fin और 13 fin size में मिल जाता है, इस room heater में आपको 2400 watt की power मिल जाती है और 1 year की warranty, इस room heater में autothermal cutoff, tilt over switch और coat winder जैसे important और safety feature मिल जाते हैं, इस room heater में आपको heat setting और fan speed control मिल जाता है, जिसकी वैसे आप इसकी heat को और fan की speed को अपने requirement के साब से control कर सकते हैं, तो दोस्तो oil field room heater में ये अच्छा option है, आप इसको check कर सकते हैं, oil field room heater में number 1 पे आता है, Hevels की तरफ से OFR 9 fin PTC fan room heater, इसका price है 9700 के आसपास, ये आपको 3 size में मिल जाता है, 9 fin, 11 fin और 13 fin, इस room heater में आपको 2400 watt की power मिल जाती है, और 1 year की warranty, इसके अपको 3 heat setting मिल जाती है, low, medium and high जिसको आप अपनी heating requirement के हिसाब से set कर सकते हैं, और आप इसके fan की speed को भी control कर सकते हैं, वहीं safety point of view से, overheat protection, tilt over switch, rear safety cover, code winder और large surface fins for extra heating जैसे feature भी मिल जाते हैं, तो दोस्तों, हैवल्स की तरफ से oil field room heater में ये एक best option है, आप इसको ले सकते हैं, तो दोस्तों ये थी complete detail best room heater in India के बारे में, आजा करता हूँ इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, आप अपनी requirement के साब से best room heater select कर सकेंगे, यदि अबी भी कोई confusion है, तो आप comment में लेकर में से पूर सकते हैं, तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले interesting वीडियो में, जब तक के लिए खुश रहें, स्वास्त रहें, नमस्कार